दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बिहार की टॉप बड़ी निउस को देखेंगे दोस्तो बिडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो के एक प्यारा लाइक जरूर कर दे साथ ही हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताई किया बिहार के किस जिले में रहते हैं तो चले सिरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी ख़बर से बिहार सिजेल 2023 प्रारामीक परिचा का रिजल्ट हुआ जारी च्छे लाग कुमेदवारों ने दिया था एकजाम 11,240 वे सफ़ब बिहार कर्मचारे चैन आयोग ने 33 नातक की स्तरिया सयुंक्त प्रारामीक परिचा 2022 का रिजल्ट जारी कर दिया है आयोग ने इस रिजल्ट की गोसना कलियानी मंगलवार 31 मैं को जारी की है इस परिचा में करीब 6,060 मिदवारों सामिल हुए थे जिन में से कूल 11,240 मिदवारों को सफल गोसित किया गया है मैं बियससी जल्ट इस जल्मुई की परिचा का नोटिपिकेशन भी जारी कर देगा जानकारी के लिए बता दे कि इस बर्थी परक्रिया के जर्य सचवाले सहाइक के 360 अंकेचक, निबंदक सयोग समिती के 256, योजना सहाइक के 460, मलेरिया निरिक्चक के 125, अंकेचक, निदेसाले के 370 और डाटा इंट्रे ओपरेटर के दो पदबर भर्थी की जाएगी बिहार के 16 जिलो का पारा, 40 डिग्रे के पार, और अंगाबाद और नालंदा सबसे गरम, आज से फिर हीट बेव कलर, बिहार में गर्मी तेवर दिखाने लगी है, लोग गर्मी से बेहाल हो रहे हैं, मंगलवार को 16 जिलो में अधिक्तम तापमान, 40 डिग्रे सेसेस के पार दर्ज किया गया, अरारिया और कटिहार में हीट बेव की सिती बने रही, वहीं दो जून से लूज चलनी सुरू हो जाएगी, मौसम विबाग के माने तो प्रदेश में मौसम सुस्क बना रहेगा, अधिक्तम तापमान में 2 से 4 डिग्रे तक की व्रित दर्ज की जाएगी, वहीं बिते 24 गंडे के दोरान और अंगा बाद और नालांदा जिला, 41.8 डिग्री सेलसेस के साथ सब से गरम रहा, वहीं राजधानी पटना और पस्चिमी चमपारन का धिक्तम तापमान 41.1 डिग्री सेलसेस रहा, वहीं भोजपूर का 41.6 डिग्री, गया का 41.5 डिग्री, सेकपुरा का 41.2 डिग्री, खागडिया का 42.9 डिग्री, इसके साथ और जिलों का तापमान भी 40 डिग्री के करीबी दरिश किया गया है, वहीं देके मौसम भी भाग के ताजा पुरानमान के मुताबिक आज से राज में भी लू और हीट बेब एक बर फिर से शुरू हो सकत हैं, बिहार बोड बारवी कंपार्टमेंटल परिचा का रिजल्ट हुआ जारी अदच अनन की सोर ने जारी किया परिनाम, बिहार बोड ने बुद्वार को बारवी कंपार्टमेंटल परिचा का रिजल्ट जारी कर दिया है, दोबार एक बज कर 30 मिनट में कला वानेज और बिगान स्ट्रीम के लिए इंटर कंपार्डमेंटल परिचा का परिणाम बिहार बोर्ड के अधाच आनान किसों ने जारी किया है। आपको बता दे के इंटर्मिटेट कामपार्डमेंडल सब इसे इस परिचा 2023 में कुल 56,031 विदाति सम्मिलित हुई थे जिसमें से 34,792 विदाति उत्रिन हुए हैं इस परकार इस परिचा में विदातियों के उत्रिन निता का परिचाद 12,746 परिचाद है बिहार बोर्ड के ओर से टॉपर विदातियों को इंजिनरिंग और मेडिकल के तयारी मुद्व में कराएगे सरकार, खाने रहने और पढ़ने तक की होगी निसुल के वेबस्ता राज में मेट्रिक परिचा के टॉपर 16,16 के लिए बिहार बोर्ड निसुल के इंजिनरिंग और मेडिकल के तयारी कराने जा रहा है इसको लेकर कल बिहार बोर्ड के अधा चानांद किसों ने जानकारी दी है, उन्होंने कहा कि जून महिने के प्रतम सब्ता में ही आवेदन आमांतरत के जाएंगे और माक्स के अधार पर 16,16 को चैन किया जाएगा अधा चानांद किसों ने बताई कि मुईखी मांतरे ने तेश कुमार द्वारा बिहार बोर्ड को नेदेश दिया गया था, कि बिहार बोर्ड से उत्रेन मेगावी मेटरिक के विदातियों के लिए बिहार बोर्ड द्वारा निसुल के इंजिनरिंग और मेडिकल की की वेवस्ता की जा रही है एस योजना के अंतरगात पटना के दो विदालों को चिनित किया गया है जिसमें लड़कों के लिए पटना कोलेजेट विदालाई और लड़कों के लिए बाकी पूर बाले का उच विदालाई इन दोनों विदालों में छात्रा चात्राओं को निस सबिस वीद बाहाल पाटना नगर निगम के साथ राज के सब या 19 नगर निगमों में माकान वा भवन के लिए नकसा पास करने की नए व्यवस्ता लागो कर दी गई है नगर विकास विभाग ने नकसा पास कराने के लिए वस्तुविदो, अभियानता emphasized सरचना अभियानतावों नगर निवेसों को पर्यक्षकों और भवन निर्मान से जुड़े 709 तक्निकी विस्टेवों की नई सिरी से निवंदन कर दिया गया है इसी कड़े में मंगलवार को पुरे राज के नगर निगोमों से इन सभी लोगों की वर्चुल टेनिंग कराएगी इसमें 424 नौप पंजगीरित कर्मी सामिल हुए सभी नव पंजगीरित वस्तुवीदों अवं अभियांताओं को नेदिस दिया गया कि छोटे नेकसे को 7 दिन अवं बड़े नेकसे को 15 दिन के अंदर पास करे बाड़े कर में देखे कनया के साथ मांच सादक करने से तेजस्वी का इंकार कुमार प्रजाती समाज के करिकरम में मुई का दिती थे लेकिन नहीं पोचे पिछले लोकसवा चुनाव याने 2019 की बात है देश बर के वाम बनते निदाव के साथ सेकलर जमात ने राज़त से गुहार लगाय थी कि वह बिहार की बेगुस्तराई सीट पर अपना उमिदवार नहीं उतारे लेकिन CPI ने उसी सीट से जेनु चात्र संग के अदयच कनया कुमार को मैदार में उतारा था लेकिन कनया कुमार और BJP के आमने सामनिक लड़ाए में राज़त ने अड़ंगा डाल दिया था राज़त ने उस सीट से अपना उमिदवार उतारा था उसी समय ये चर्चा थी कि तेजस्वी अदव बिहार में कनया कुमार को नेतार नहीं बनना देना चाहते हैं आज पिर ये बात सावित हो गई पढ़ना में कल बिहार कुमार प्रजाती समयनों समिते का सम्मिलन हुआ डिप्टी सेम तेजस्वी अदव इसके मुई कतिती और उदगारण करता थे लेकिन कायरकरम के कतम होने तक तेजस्वी अदव का इंतिजार होता रहा गिया वे नहीं पहुचे दरअसल इस कायरकरम में कॉंग्रिस कीने तक कनया कुमार को भी आईजोको ने अमांतरित कर लिया था मंच पर कनाया कुमार को भी बैठना था ये खबर तेजस्वी आदव के आवास तक पहुची और फिर डिटपी सियम ने कारकरम में आने से इंकार कर दिया बिहार के राहनीतिक के लिए जोन का महिना काफी आहम रहने वाला है इसी महिने में काफी राजनितिक रंग सामने आने वाला है एक तरब भाजबा विरोती दलबारा जोन को बड़ी बेठक करेंगे तो दूसरे तरब इसी महीने भाजपा भी चार बड़ी रेलिया करने जा रही है इसमें एक रेलिय में पिया मोदिक के भी सामिल होने के कयास लगाये जा रहे हैं आपको बता देगे बिहार के मुईकी मांत्रे नेतेस कुमार के नेतोत में बेबक्ची एक्ता की जो मुहीम चलाई गई है उसको लेकर आगामे 12 जून को देश के तमाम बेबक्ची दलू की बेड़क पटना में होने वाली है वाज दूसरी तरफ आगामे लोकस बचनाओं को लेकर भाजपा राज में चार बड़ी रेलिया करेगी जिसमें से एक रेलिय में पिया मोदिस सामिल होंगे और बाकी की रेलियों में केंद्रे ग्राम मंत्रे आमिसा मौजूद समेट कई अन्य बड़े नेता मौजूद रहेंगे इसी दुरान वो अब तक की 9 साल की दुरान भाजपा सरकार की तरफ से के गए कारियों काव लोगों की बीच देंगे और महागडबंदन समेथ नितीज सरकार पर जम कर हमला बोलेंगे बाड़े करम देखे किसानों को एक क्यवाइसी करवाने का मिला आखरी मौका तीन जून तक सबी पंचायतों मिल लेगा कैम पियाम किसान समान दे योजना की लबारतियों को एक क्यवाइसी के लिए अल्टिमिटम दिया गया है जिन किसानों को किसी कारणवास एक क्यवाइसी नहीं हुआ है वने हर हाल में एक क्यवाइसी करना ज़रूरी है इसके लिए 30 जून तक के समय दिया गया है फिलाल प्रधान मंदर्यक सान योजन के पादर किसान 14 किस्त के इंतिजार कर रहे हैं हाला कि इसके लिए किसानों को एक बाशिक करुआना जरूरी है सुत्रों की माने तो केंद्रे क्रिसे मंत्रा लए अगले माने जोन और जुला की बेच कभी भी चोदवी केस्त जारी कर सकती है बिहार में गेहूं खरीद अब 15 जोन तक होगी सरकार ने गेहूं खरीद की तिथी बढ़ा दी है बिसे सचीव संजे कुमार उपाइदा ने आदेश करते वे कहा कि खरीद के बाद संगरान केंद्रों पर गेहूं चमा करने के अंतिन तिथी को बढ़ा कर बाई जुन कर दी जाए राज में गेहूं खरीद की प्रक्रिया रब्तार नहीं पकड़ रही है गेहूं खरीद पिछले साल की तुलना में भी कम हुई है मंगलवार तक राज की पेक्सो और बेपार मंडलों के रिजरिये छे सुतर मेटिक टरन गेहूं की खरीदी हो पाई है जबके लच दस लाख मेटिक टरन का है बिहार के 72 हजार स्कुलों में खुलेंगे यूत वा इको कलब बाच्चों में नेतू तो चमता परवरान सरक्चन और जिवन कोसल बढ़ाने के लिए सरकारी स्कुलों में आब यूत कलब और इको कलब का गठन होगा इसके कक्चाई भी चलेगी कलब को बच्चे ही तयार और संचलित करेंगे इसमें राज के प्राथमेक, प्रारंबिक, माईदमेक और उच माईदमेक के 72 हजार से अधिक स्कुल सामिल होंगे नाई सिक्चानिती 2020 के तहाथ यूत कलब और इको कलब का गठन किया जाएगा इसमें कक्चाई एक से बारवी तक के स्कुल को सामिल किया गया है यह जुलाई में सुरू होगा बिहार सिक्चाप परियोजना परिसाद द्वारा सभी जिला सिक्चा कार्याले को सुचित कर दिया गया है प्रते एक महने दो कक्चाई यूत और यूको कलब के लिए होगा इसमें बच्चों से सुझाओ लिये जाएंगे यूत और यूको कलब द्वारा गतिविद्या आईजित की जाएगी हर गतिविद्य को फोटोग्राफिय और वीडियोग्राफिय होगी इसे दिसम्मर में राज कर्याले में भेजना होगा बाड़े कर में देखे नितिस कुमार को ममता बनर जी का मिला साथ बारा जून को बिबाग्चे एक तक की बेढग में होंगी सामिल सेम्नितिस कुमार को बिबाग्चे एकटा की मोहीम में प Industry मंगाल के मुख मांतरी मामता बनर जी का साथ मिल गया है महमता बनर जी ने बुद्वार को पाटना आने और विबक्चेक्ता की बैठक में सामिल होने पर अपनी सहमाती दे दी है साथ ही इस बैठक का पुरा क्रेडिट लिया है विबक्चेक्ता को लेकर 12 जुन को बैठक होनी है इसके तैयारी करने को कही थी इसमें सभी लोग राजी हुए थे मुख्यमंतरी ने तिसक मार बिबक्चेक्ता को लेकर एक बड़ी पहल कर रहे है तो पाटना में एक बड़ी बैठक होनी चाहिए इसमें ममता बनर जी ने आने के समार्तन करते वे कहा कि कुछ लोग चाहते थे कि यह बैठक दिली में हो लेकिन कुछ लोगों को मानना था और मेरा कहना था कि पटना में बैठक हो बिहार में 34,000 से ज़्यादा पुलिस बलो का जिला आवंटन पूरा जल्द होगी बहाली बिहार पुलिस में 68,000 से अधिक पदों पर होने वाले सिधी बहाली को लेकर परक्रिया शुरू हो गई है पुलिस मुक्याले ने 34,000 से अधिक पुलिस बलो का जिला आवंटन कर दिया है इसमें सिपाही से लेकर इंस्पेक्टर रेंग तक के पुलिस पतादिकारी वा करमी सामिल है कुछ पद प्रनोती के तहद भी भरे जाएंगे सबसे अधिक 3098 पुलिस बल पाटन जिले के हिस्से में आया है इसके बाद गया नालंदा बैसाल जिले में बड़ी संग्या में पुलिस बल का आवंटन किया गया है बिहार पुलिस मुक्याले के दवारा जीन 34,000 पुलिस बलों का जिला आवंटन हुआ है उसमें से 7,645 पाद जन संग्या के अनुपाद वाले हैं यहाँ पद वर्स 2013 में ही स्विक्रत हुए थे उस समय 43,761 पदों की इस रिजन की स्विक्रती मिली थी इसके तहट चार चर्णों में पुलिस बहाली पुरी हो गए थी जबकि कुरोन के करान पाचवी चरण की बहाली लंबी थी जन संग्या अनुपाद के अनुसार ही इन 7,645 पदों का जिलावार आवांटन क्या गया है इसमें से 104 इंस्पेक्टर 932 दारोगा 1292 एसाई और 1049 हवलदार और 4,276 सिपाई है भारतिय नंबर की गाड़े से नेपाल जाना हुआ महंगा नेपाल के बजट का भारत में असर हुआ है भारतिय वाहनों से अब नेपाल जाना लोगों को महंगा पड़ेगा भारतिय वाहनों के लिए नेपाल में परवे सुल्क की बड़ोतरी कर दी गई है बजट के बाद भारतिय वाहनों के परवे सुल्क में 100 रुपे का इज़ापा किया है नेपाल के जनकपूर दाम तक जाने के लिए भारतिय चरपया वाहन का परवे सुल्क 500 रुपे लगता था लेकिन बजट के बाद अब 600 रुपे की परची कट रही है अडिकार मन्दे के बपीएसे ने 1.70 लाख सिक्चक भरति के लिए जारी किया बिगापन 15 जून से उल्लाइन अविदन बपीएसे ने 1.70 लाख सिक्चकों की नियुक्ति की सम्मादित बिगापन मंगलवार को जारी कर दिया है सिक्चक नियुक्ती परिचा के लिए 15 जून से 12 जुलाई तक लाइन आवेदन लिया जाएगा आवेदन सुल का अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती महिला वा दिव्यांग के लिए 200 रुपिया और समयन वर्ग के पुरुस वा आईन उमिद्वारों के लिए 7500 रुपिया होगा कि अप्यारिंग केंडिडेट भी इस परिचा में सामिल होने का मौका मिलेगा 31 अगस 2023 तक जिन चात्रों की अर्दस समादी परिचा हो गई है या फिर हो जाएगी लेकिन रिजल्ट नहीं निकल पाएगा उनको भी सिक्चक न्यूकती परिचा में भाग लेने का मौका मिलेगा इस वर्ष के अन तक तो किसी भी हाल में हम रिजल्ट निकल ही देंगे